Hello friends, welcome to online study with Bhawna. Friends, आज का टॉपिक हिमाचल प्रदेश की नदियों से है। आज हम सतलुज नदी के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। इससे पहले भी हमने हिमाचल प्रदेश की नदियों से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं, लेकिन अब हम हिमाचल की नदियों को एक एक करके डिटेल में डिस्कस करेंगे। और आज का हमारा टॉपिक जो है वो रिवर सतलुज से है, जिसमें हम सतलुज नदी का प्राचीन नाम, सतलुज नदी की लंबाई कितनी है, उसका उद्गम स्थान कौन सा है, उसकी सहायक नदियाँ, उसके किनारे बसे शहर, उस पर बनी हुई जल विद्युत परियोजना, इन सभी को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले है प्राचीन नाम। सतलुज नदी का प्राचीन नाम क्या है या उपनाम क्या है, सतलुज नदी को हम और किन किन नामों से जानते हैं। वैदिक नेम क्या है सतलुज का? सुतुद्री, या इसको कई बार ऐसे भी लिखा जाता है। संस्कृत नेम है इसका सतुद्रु, यानी कि सैकड़ों धाराओं वाली। तिब्बती नाम या स्थानीय नाम पूछा जाए तो सतलुज नदी का तिब्बती नाम या स्थानीय नाम जो है वो लांगचेन खम्बाब है। हिमालय से निकलने के कारण सतलुज नदी को हेमवती या हुपसिस कहा जाता है। और किन्नौर में सतलुज नदी को किस नामों से जाना जाता है? सोमोद्रंग, मुक्संग और संगपो। इसको ऐसे लिखा जाता है संगपो, मुक्संग और सोमोद्रंग के नाम से सतलुज को किन्नौर में जाना जाता है। ग्रीक नाम जो है ये सतलुज का है हुपनिस। सतलुज का ग्रीक नाम हुपनिस है। और एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो पूछा जाता है सतलुज से रिलेटेड कि हिमाचल प्रदेश की लाल नदी कौन सी है, तो सतलुज नदी जो है हिमाचल प्रदेश की लाल नदी है। जबकि भारत की लाल नदी किसे कहा जाता है? ब्रह्मपुत्र नदी को भारत की लाल नदी कहा जाता है। ये नेम मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। ओके, नेक्स्ट है सतलुज नदी की लंबाई कितनी है? सतलुज नदी की कुल लंबाई जो है 1448 किलोमीटर है। भारत में इसकी लंबाई 1050 किलोमीटर है और हिमाचल प्रदेश में इसका जो प्रवाह क्षेत्र है वो 320 किलोमीटर है। हिमाचल में यह 320 किलोमीटर बहती है। सतलुज नदी हिमाचल प्रदेश की सबसे लंबी नदी है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट लाइन है ये। और सतलुज नदी का बहाव जो है ये दक्षिण से पश्चिम की ओर है। हिमाचल प्रदेश में प्रवेश करने से पहले जो है सतलुज नदी तिब्बत में उत्तर से पश्चिम की ओर बहती है। उत्तर से पश्चिम की ओर ये तिब्बत में बहती है, उत्तर से पश्चिम की ओर। लेकिन हिमाचल में प्रवेश करने के बाद यह दक्षिण से पश्चिम की ओर बहती है। एग्जाम में पहले यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि सतलुज नदी का जो बहाव है वो किस ओर है, कौन सी दिशा में है, तो दक्षिण से पश्चिम की ओर है। और पूछा जाए कि हिमाचल में बहने से पहले यानी कि तिब्बत में यह कौन सी दिशा में बहती है? तो उत्तर से पश्चिम की तरफ, हिमाचल में बहने से पहले उत्तर से पश्चिम की तरफ बहती है और हिमाचल में आने के बाद दक्षिण से पश्चिम की ओर बहती है। ओके, नेक्स्ट है उद्गम स्थान। सतलुज नदी का उद्गम तिब्बत में स्थित मानसरोवर झील के पास कैलाश पर्वत के दक्षिण में राक्षस ताल से होता है। यह सिंपल शब्दों में हम कहें तो सतलुज नदी का उद्गम जो है यह मानसरोवर झील के पास राक्षस ताल से होता है। ओके, नेक्स्ट है सतलुज नदी का प्रवेश स्थान। मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। सतलुज नदी जो है कौन कौन सी हिमाचल की कौन कौन सी डिस्ट्रिक्ट में बहती है और कहाँ से प्रवेश करती है, तो चलिए देखते हैं। सतलुज नदी जास्कर और बृहद हिमालय को काटते हुए सिपकी दर्रे के पास हिमाचल प्रदेश में प्रवेश करती है। ये पूछा जाता है हिमाचल में कहाँ से प्रवेश करती है, तो सिपकी दर्रे के पास। हिमाचल प्रदेश में सतलुज नदी सबसे पहले किन्नौर जिले में प्रवेश करती है और सिपकी से लेकर किन्नौर की अंतिम सीमा रेखा यानी कि चौरा तक यह 130 किलोमीटर बहती है। मतलब 320 में से 130 किलोमीटर ये किन्नौर डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में ही बहती है। किन्नौर में बहने के बाद ये डिस्ट्रिक्ट शिमला में प्रवेश करती है और शिमला में यह भदाल नामक स्थान से प्रवेश करती है। ये स्थान मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछे जाते हैं कि डिस्ट्रिक्ट शिमला में कौन से स्थान से प्रवेश करती है, तो भदाल नामक स्थान से प्रवेश करती है। और अब किन्नौर और शिमला में बहने के बाद जो है ये जिला कुल्लू के निरमंड से होते हुए आगे मंडी में फिरनू नामक गांव में फिरनू नामक गांव से प्रवेश करती है डिस्ट्रिक्ट मंडी में। पहले किन्नौर में सतलुज नदी बहती है, फिर शिमला में और फिर कुल्लू के निरमंड में थोड़ी सी बहती है और उसके बाद मंडी में प्रवेश करती है। कहाँ से? फिरनू नामक गांव से। ओके, नेक्स्ट है सतलुज नदी सोलन जिले की सीमा को छूते हुए किन्नौर, शिमला और कुल्लू मंडी में बहने के बाद जो है सतलुज नदी सोलन जिले की बाउंड्री को छूते हुए आगे बिलासपुर में कसौल में प्रवेश कर जाती है। बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में यह कहाँ से प्रवेश करती है? कसौल नामक स्थान से ये प्रवेश करती है। तो अगर एग्जाम में पूछा जाए कि हिमाचल प्रदेश की कौन कौन सी डिस्ट्रिक्ट में सतलुज नदी बहती है, तो किन्नौर, किन्नौर के बाद यह शिमला में, शिमला के बाद यह कुल्लू में, कुल्लू के केवल यह निरमंड में बहती है, फिर कुल्लू के बाद यह मंडी में और मंडी के बाद यह सोलन की बाउंड्री को छूते हुए डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में प्रवेश कर जाती है। तो किन्नौर, शिमला, कुल्लू, मंडी, सोलन, बिलासपुर, ये सतलुज नदी जो है हिमाचल की इन डिस्ट्रिक्ट में बहती है। और फिर बिलासपुर के नैला नामक गांव में ये हिमाचल को छोड़ देती है और भाखड़ा नामक गांव से पंजाब में प्रवेश कर जाती है। आई होप यहाँ तक आपको ये टॉपिक क्लियर है। ओके, नेक्स्ट है सतलुज की सहायक नदियाँ व खड्डे। सतलुज की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है, ये भी पूछा जाता है। स्पीति नदी जो है सतलुज की सबसे बड़ी सहायक नदी है। स्पीति घाटी की प्रसिद्ध नदी है स्पीति नदी और 112 किलोमीटर लंबी है। सतलुज में यह कौन से स्थान पर मिलती है? सतलुज नदी जो है यह स्पीति से इसका संगम जो है खाबो नामक स्थान पर होता है। ये भी एग्जाम में पूछा जाता है कि सतलुज और स्पीति का संगम कौन से स्थान पर होता है, तो डिस्ट्रिक्ट किन्नौर के खाबो नामक स्थान पर होता है। बसपा और भावा भी सतलुज की सहायक नदियां हैं। बसपा जो है ये कौन से स्थान पर सतलुज में मिलती है, तो करछम नामक स्थान पर जो है ये सतलुज से मिलती है। बसपा जो है बहत्तर किलोमीटर है, 72 किलोमीटर है बसपा। इसकी लंबाई जो है बसपा नदी की 72 किलोमीटर है। भावा भी सतलुज की मोस्ट इम्पॉर्टेंट सहायक नदी है। उसके बाद जो है रोपा खड्ड। अब स्पीति नदी जो है जब सतलुज में मिल जाती है तो उसके बाद जो है रोपा खड्ड, जिसे सयासो खड्ड के नाम से भी जाना जाता है, वो सतलुज में मिल जाती है। और उसके बाद रोपा खड्ड के मिलने के बाद जो है नैसंग खड्ड, नैसंग खड्ड जो है ये सतलुज नदी में मिलती है। नैसंग खड्ड के बाद सबसे पहले स्पीति नदी जो कि डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में के खाबो नामक स्थान पर मिलती है सतलुज से, और डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में ही रोपा खड्ड जो है सतलुज नदी में मिलती है स्पीति के बाद। और रोपा खड्ड के बाद नैसंग खड्ड जो है ये भी डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में ही मिलती है। और रोप नैसंग खड्ड के बाद तेती नदी, जिसको पेंजूर नदी भी कहते हैं, का सतलुज में संगम होता है। और अगर पूछा जाए कि सतलुज की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है, तो स्पीति है। और अगर स्पीति नदी के बाद पूछा जाए कि सबसे बड़ी सहायक दूसरी जो बड़ी सहायक नदी है वो कौन सी है सतलुज की, तो वो पेंजूर या तेती नदी है। उसके बाद तीरुंग खड्ड जो है ये सतलुज में मिलती है। कौन से स्थान पर मिलती है, ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि तीरुंग खड्ड जो है ये सतलुज नदी में कौन से स्थान पर मिलती है, तो मूरंग, डिस्ट्रिक्ट किन्नौर के मूरंग नामक स्थान पर जो है तीरुंग खड्ड मिलती है। उसके बाद मुलगन खड्ड, मुलगन खड्ड जिसको वहाँ के स्थानीय लोग कोयंग खड्ड के नाम से भी जानते हैं, वो सतलुज नदी में मिलती है। और उसके बाद अमला और बिमला नदियाँ मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। डिस्ट्रिक्ट मंडी की करसोग तहसील की अमला बिमला नदियाँ जो है सतलुज नदी में मिल जाती हैं। और उसके बाद नो, नोगली खड्ड जो है सतलुज नदी में मिलती हैं। इसके एक और इम्पॉर्टेंट है नोटी खड्ड जो डिस्ट्रिक्ट शिमला में सतलुज नदी में मिलती है। ओके, नेक्स्ट है सतलुज नदी के किनारे बसे शहर और स्थान। सतलुज नदी के किनारे बिलासपुर, रामपुर, तत्तापानी, भावा, पूह, नमगया और कल्पा, ये सभी जो हैं सतलुज नदी के किनारे बसे शहर और स्थान हैं। इनमें मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो है एग्जाम में जो पूछा जाता है वो बिलासपुर और रामपुर है। ओके, नेक्स्ट है सतलुज नदी पर बनी जल विद्युत परियोजनाएं कौन कौन सी हैं? नाथपा झाकड़ी जल विद्युत परियोजना जो 1500 मेगावाट जिसकी बिजली उत्पादन क्षमता है और इसका निर्माण जो है किसने किया है? सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड ने इसका निर्माण किया है। नाथपा झाकड़ी जल विद्युत परियोजना जो डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में है, सतलुज नदी पर बनी है, 1500 मेगावाट इसकी बिजली उत्पादन क्षमता है और इसका निर्माण सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड ने करवाया है। और यह जो नाथपा झाकड़ी जल विद्युत परियोजना है ये केंद्र और राज्य की संयुक्त परियोजना है, यानी कि हिमाचल प्रदेश की और केंद्र की यह संयुक्त परियोजना है। उसके बाद है कड़छम बांगतू परियोजना, 1000 मेगावाट इसकी बिजली उत्पादन क्षमता है। इसका निर्माण जो है जेपी इंडस्ट्री ने करवाया था, लेकिन इसे बाद में साउथ जिंदल साउथ वेस्ट को बेच दिया गया। नेक्स्ट है खाप परियोजना, 1020 मेगावाट इसकी उत्पादन क्षमता है, ये भी सतलुज नदी पर निर्मित है। कोल डैम परियोजना मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कोल डैम परियोजना 800 मेगावाट बिजली उत्पादन क्षमता है कोल डैम परियोजना की, सतलुज नदी पर निर्मित है। इसका निर्माण किसके द्वारा किया गया है ये पूछा जाता है, एनटीपीसी के द्वारा, नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन के द्वारा इसका निर्माण किया गया है। और अगर पूछा जाए कि कौन सी कंट्री ने सहायता की है कोल डैम परियोजना में, तो रूस ने जो है कोल डैम परियोजना में सहायता की है। नेक्स्ट है भाखड़ा परियोजना, 1325 मेगावाट की है भाखड़ा परियोजना। इसका निर्माण उन्नीस में इसका निर्माण हो गया था। इसका निर्माण किसके द्वारा किया गया? B V M B. B V M B मतलब भाखड़ा ब्यास मैनेजमेंट बोर्ड के द्वारा जो है भाखड़ा परियोजना का निर्माण किया गया। कौन सी नदी पे निर्मित है? सतलुज नदी पे। ये सभी जो है जल विद्युत परियोजनाएं सतलुज नदी पर निर्मित हैं। I hope friends आज का टॉपिक आपके लिए यूज़फुल है और जो जल विद्युत परियोजनाएँ हैं हिमाचल प्रदेश की, उनसे रिलेटेड एक डिटेल वीडियो भी आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। और अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you, keep watching.